Hello everyone, welcome to my YouTube channel. My name is Kriti. आज हम पफ स्लीव ब्लाउज़ की कटिंग और stitching करेंगे। उसके लिए हमने ये तीन कपड़ा लिया है। सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे। उसको फोर फोल्ड करना है। ये वाली ओपन साइड है, ये वाली बंद साइड। बंद साइड से मार्किंग करनी है। शोल्डर का साढ़े सात इंच का बॉक्स बनाना है। चेस्ट हमारी थर्टी सिक्स है, उसका फोर फोल्ड करना है तो नाइन आएगा, उसमें डेढ़ इंच सिलाई प्लस करनी है तो टेन पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करनी है। कमर लंबाई फिफ्टीन है तो उसमें एक इंच सिलाई प्लस करनी है तो सिक्सटीन इंच पे मार्किंग करनी है। कमर भी थर्टी सिक्स है तो उसका फोर फोल्ड करना है तो नाइन आएगा, उसमें टक्स के लिए एक इंच सिलाई प्लस करनी है तो टेन, फिर वापस उसमें डेढ़ इंच सिलाई प्लस करनी है तो इलेवन पॉइंट फाइव इंच पे कमर की मार्किंग करनी है, फिर ऐसे सीधी लाइन लगा लेनी है। फिर चेस्ट और कमर के दोनों पॉइंट्स को ऐसे जोड़ देना है। अभी आर्म होल का निशान लगाना है, ऐसे दो राउंड में शेप दे देना है। ये हो गया। अभी टक्स देने के लिए तीन, साढ़े तीन और चार इंच पे मार्किंग करनी है। फिर ऐसे में साढ़े चार इंच पे मार्किंग करनी है। फिर ऐसे तीन लाइन बना लेनी है। ये हो गया टक्स। प्रिंसेस कट करना हो तो ऐसे लाइन करना है, नहीं तो नहीं करना है। अभी जो हमने मार्किंग की थी उसको काट लेना है। ये काट लिया। अभी इसको अंदर करके आगे के पार्ट्स को काट लेना है, फिर वापस सीधा करके ऐसे नीचे से थोड़ा सा काटना है। ये हो गया। अभी पीछे के पार्ट को साइड करके ये आगे में जो टक्स लगाया था वो इसको ऐसे इधर की साइड भी पेस्ट कर लेना है, फिर मार्किंग कर लेनी है, वापस ऐसे तीन लाइन कर लेनी है। ये भी हो गया। अभी आगे के गले के निशान के लिए साढ़े छः इंच का गला है तो साढ़े छः इंच पे मार्किंग करनी है। गले के लिए तीन और साढ़े छः इंच का बॉक्स बना लेना है, फिर इसमें शेप दे देना है ऐसे।
ये शेप दे दिया, फिर इसको भी इधर की साइड पेस्ट कर लेना है, ऐसे। यहाँ पे भी चौक से मार्किंग कर लेनी है। आगे का गला हो गया। अभी ये वाले अस्तर को भी फोर फोल्ड करना है, बंद साइड, ये बंद साइड रखनी है। फिर आधा इंच ज़्यादा काटना है। ये काट लिया, ऐसे हमें दो पीस मिल जाएंगे। फिर पीछे के गले के लिए तीन इंच पे यहाँ पे मार्किंग करनी है, ऐसे में डेढ़ इंच बॉक्स बना लेना है, फिर राउंड में शेप दे देना है। यहाँ पे दो इंच करना है और नीचे की साइड चार इंच पे मार्किंग करना है। फिर राउंड में शेप दे देना है। ये राउंड का कटिंग है, इसको रख के ऐसे राउंड में शेप दे देना है ऐसे। फिर इसको भी इधर की साइड पेस्ट कर लेना है। फिर वापस इस पे ड्रॉ कर लेना है राउंड। ये हो गया पीछे का। अभी अस्तर के ऊपर ये दो नेट को रख के सीधा ही रखना है दोनों को। फिर इसके ऊपर ये वाले अस्तर को रख के राउंड में मार्किंग की थी उस पर डबल सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगा के हो गया। अभी इसको आधा इंच छोड़ के काट लेना है बीच में से ऐसे। ये काट लिया। अभी इसमें छोटी छोटी कट्स दे देनी है पूरे राउंड में। कट्स लगा के हो गया। फिर इसको उल्टा करके अस्तर और कपड़े दोनों को जॉइंट कर लेना है। ये जॉइंट हो गया ऐसे। फिर जो ज़्यादा कपड़ा है उसको काट लेना है। ये काट के हो गया। अभी इसको ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे जो ऊपर का गला बनाया था ये वाला, इसको काट लेना है। गले पे पट्टी लगाने के लिए ऐसे बंद साइड रख के इसको ऐसे काट लेना है और यहाँ पे डेढ़ इंच ज़्यादा कपड़ा रख के काटना है।
फिर ब्लाउज़ को सीधा रख के इसके ऊपर ये पट्टी को रख के आधे इंच पे डबल सिलाई लगानी है। सिलाई लगा के हो गया। फिर इसमें भी कट्स दे देनी है छोटी छोटी पूरे गले पे। फिर इसको ऐसे अंदर एक बार मोड़ के फिर वापस मोड़ के सिलाई लगानी है। सिलाई लगा के हो गया। फिर इसको उल्टा करके ऐसे फोल्ड करके यहाँ से काटना है और नीचे से ये दोनों साइड से काट लेना है। ये काट के हो गया। अभी इस पे पट्टी लगाने के लिए एक पट्टी तीन इंच की और एक पट्टी डेढ़ इंच की निकालनी है। फिर तीन इंच की पट्टी को ऐसे फोल्ड करके अंदर की साइड यहाँ पे सिलाई लगानी है और डेढ़ इंच की पट्टी को बाहर रख के ऊपर सिलाई लगानी है। यहाँ पे भी सेम ऐसा ही करना है। ये सिलाई लगा के हो गया। फिर इसको ऐसे मोड़ के ऊपर करके यहाँ पे सिलाई लगानी है। फिर इसको ऐसे अंदर करके, पूरा अंदर करके नीचे सिलाई लगानी है। इसको भी ऊपर सिलाई लगानी है और ये वाले को अंदर की साइड नीचे। ये सिलाई लगा के हो गया। इसके ऊपर हुक आएगा। अभी आगे के पार्ट्स में टक्स लगाने के लिए जो हमने मार्किंग की थी उस पर टक्स लगा लेना है। ये टक्स लगा के हो गया। अभी इसको रख के, इसके ऊपर अस्तर को रख के गले पे डबल सिलाई लगानी है। सिलाई लगा के हो गया। आधा इंच छोड़ के कपड़े को काट लेना है। फिर इसमें कट्स दे देनी है। कट्स लगा के इसको अंदर करके सिलाई लगा लेनी है इस पूरे में। फिर कप्स लगाने के लिए ऐसे कप्स को रख के अस्तर और कपड़े दोनों पे सिलाई लगा लेनी है यहाँ पूरे में। ये भी सिलाई लगा के हो गया। अभी ज़्यादा जो कपड़ा बचा था उसको काट लेना है। ये काट लिया। अभी सीधे पे उल्टा रख के शोल्डर जॉइंट कर लेना है। शोल्डर भी जॉइंट हो गया। अभी स्लीव्स में जो नीचे पट्टी लगानी है मोरी पे, उसको पाँच और दस इंच की काटनी है। इसके ऊपर ये सब नेट और अस्तर रखने के लिए पहले ये वाले नेट और अस्तर को साथ में रखना है, फिर ये कॉटन अस्तर को इसके ऊपर रखना है, फिर इसके ऊपर ये कैनवास को रख के यहाँ से सिलाई लगानी है। सिलाई लगा के हो गया। फिर इसको यहाँ से सिलाई लगानी है। ये भी सिलाई हो गई। फिर स्लीव्स की कटिंग के लिए कपड़े को फोर फोल्ड किया, वन साइड से मार्किंग करनी है।
उसकी लेंथ जितनी भी है उससे तीन इंच ज़्यादा रखना है। ये ट्वेंटी थ्री इंच पे मार्किंग करनी है। ऊपर की साइड से चार इंच पे, ऐसे में बारह। फिर ऐसे राउंड में शेप दे देना है, एक ही शेप देना है। नीचे की साइड भी, नीचे की साइड भी ऐसे राउंड में शेप दे देना है। फिर दोनों को जॉइंट कर लेना है और इसको काट लेना है। ये काट के हो गए, ऐसे दो पीस मिल जाएंगे हमें। अभी स्लीव्स की मोरी पे चून लगाने के लिए इसमें बीच में कट से देनी है। फिर उसके ऊपर इसको उल्टा रख के चून लगा लेनी है। यहाँ पे ये चून लगा के हो गया। फिर इसको उल्टा करके ये वाला जो कपड़ा है उसको फोल्ड करके इसके ऊपर इसे मोड़ के सिलाई लगानी है। यहाँ पे दोनों बाई में सेम। ये दोनों स्लीव्स रेडी हो गई। अभी इसके ऊपर सीधे ब्लाउज़ पे बाई को उल्टा रख के ऐसे चून लगा लेनी है दोनों साइड। यहाँ पे भी ये हो गया बाई। फिर इसको सीधा करके यहाँ पे सिलाई लगानी है दोनों साइड पे। ये सिलाई लगा के हो गया। फिर इसको सीधा करके डेढ़ इंच की पट्टी निकाल लेनी है और पट्टी को उल्टा रख के ऐसे एक बार फोल्ड करके यहाँ से आधे इंच पे सिलाई लगा लेनी है पूरी ब्लाउज़ में यहाँ तक। ये सिलाई लगा के हो गया। फिर इसको ऐसे पूरा अंदर मोड़ के यहाँ पे फोल्ड करके सिलाई लगानी है। तुरपाई कर सकते हैं यहाँ पे। ये तुरपाई हो गई। फिर इसको उल्टा करके यहाँ पे सिलाई लगानी है, स्लीव्स में भी लगानी है। ये सिलाई लगा के हो गया। अभी फिटिंग के लिए चेस्ट जितनी भी है उसका आधा, तो 18 इंच पे मार्किंग करनी है और कमर पे भी 18 इंच पे मार्किंग करनी है। स्लीव्स पे 4 इंच पे मार्किंग करनी है और जो मार्किंग की थी उन सबको जोड़ लेना है। ये सिलाई हो गई।
अब इसको सीधा कर लेना है। ब्लाउज़ हमारी रेडी हो गई। स्कर्ट की कटिंग stitching की वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, उसमें से जाके देख लेना। Thank you so much for watching this video. Video अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को like, comment, share and please channel को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ।